तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed star के nextinnovel के एपिसोड नंबर 358 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng एक लो लेवल एम्पायर को मार चुका होता है और ये Luo Feng के लिए बहुत बड़ी बात होने वाली थी और इसकी खबर वहाँ आपके जितने भी कैंप वाले होते हैं उनको पता चल जाता है। और यहाँ पे सब लोग Luo Feng के ही बारे में बात करने लगते हैं क्योंकि उसकी जो कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स होती है उसमें जो पॉइंट्स ऐड हुए होते हैं वो लो एम्पायर जितनी होती है और एक सेक्टर लॉर्ड के बंदे जो कि पाइनेकल है उसको एक एम्पायर को मार पाना ये भी बहुत बड़ी बात मानी जाती है। अब यहाँ पे सारे लोग Luo Feng के बारे में बात करने लगते हैं और सब लोग रूल्स के मुताबिक ही चलने लगते हैं कि हमें यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स को चेक करना होगा और सब लोग Luo Feng की जो फाइट वाली फुटेजेस होती है उसको देखने के लिए एग्री हो जाते हैं। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो लोग जैसे उस फुटेजेस को निकालते हैं और उसको देखते हैं, लेकिन वहाँ पे ऐसा करते वक्त वो उस फुटेजेस को नहीं देख पाते और यहाँ पे उनको समझ नहीं आता। और पर्पल आर्मर बंदा कहता है कि यहाँ पर उस फुटेजेस को देखना मेरी अथॉरिटी से ही बाहर आ गई है, मैं उसको देख भी नहीं पा रहा हूँ। और यहाँ पे उन सबको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। और वो कहता है कि मैं हर एक किसी की अथॉरिटी को देख सकता हूँ, हर एक किसी की फाइट को देख सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे मेरी अथॉरिटी इतनी लो क्यों दिखा रही है, मैं फेल क्यों होता जा रहा हूँ। और वो आगे कहता है कि वो तो नाइट भी नहीं है, आखिर उसकी वीडियो हमें क्यों नहीं मिल रही है, आखिर ऐसे क्या हो सकता है। जिसके बाद वो आगे कहता है कि शायद ये अथॉरिटी रिवर प्राइमरी के उस सिटी लीडर के द्वारा ही पर्सनली सेट किया गया होगा, इसी कारण हम Luo Feng के उन सारे फुटेज को नहीं देख सकते। वहाँ पे जितने भी हर्नेल वॉरियर्स होते हैं वो सभी शांत हो जाते हैं। अब उनकी आंखों में निराशाएं साफ झलक रही थी क्योंकि वो Luo Feng के इस पावर को अपनी आंखों से नहीं देख पा रहे थे। अब यहाँ पे सब लोग इन्हीं सब के बारे में बात कर रहे थे, जिसके बाद वो सबसे कहते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन हमें Luo Feng के द्वारा मिली है, क्या यहाँ पे किसी को ऑब्जेक्शन नहीं? तो यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं उठाता क्योंकि उन्हें पता था कि Luo Feng प्राइमरी के उस सिटी लीडर का डिस्प्ले है और उसमें इतनी पावर हो सकती है। और फिर हमें सीन चेंज कर यानी मेन कॉन्टिनेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सिविका अपने दांतों को पीस रहा होता है और कहता है कि यहाँ पे हर एक चीज़ को अटैक करो, वहाँ के हर एक चीज़ को डिस्ट्रॉय कर दो। वहाँ का जो हेक्सागोनल प्रिज्म होता है उसमें से कई सारे वाइट वाइट फिर से निकलती हैं और वहाँ पे हर एक चीज़ को तबाह करने लगती है। वहाँ जितने स्टोन्स मेटल्स होते हैं वो सभी नथिंगनेस में चले जाते हैं। अब दिखाया जाता है कि ये बीम ऑफ लाइट मोसा ट्रांसफॉर्मेंट स्टोन में भी जाके लगता है जो कि एक टेन टाइम पाइनिकल सेक्टर और स्ट्रेंथ जितनी पावर को रखता है। अब दिखाया जाता है कि यहाँ पे सेक्टर और पाइनिकल मोसा क्लैंस की बॉडी थी और दस गुना से अटैक हो जाए तो यहाँ पे कितना भी कॉम्प्रिहेंशन क्यों ना हो ये सभी यूजलेस होते हैं।
और दिखाया जाता है कि उस अटैक में वो पत्थर टूट जाता है। Luo Feng कहता है कि मैं यहाँ पे अब डिस्कवर होने वाला हूँ। और अब हमें सीन चेंज कर सिविका को फिर से दिखाया जाता है, जहाँ पे वो सारे हेक्सागोनल वर्ल्ड में सब चीज़ को एग्जामिन कर रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पर ब्लैक जेड एम्पायर को वो दूसरा बंदा कम्युनिकेट करता है। और यहाँ पे सिविका कहता है कि यहाँ पे लगता है कि डेड स्पेट एम्पायर के बारे में हमें यहाँ ट्रबल हो सकती है, हमें जल्दी से रिपोर्ट देना होगा ब्लैक ग्रेस एम्पायर को। जिसके बाद वो बात करके वहां से निकल जाता है। अब सिविका को दिखाया जाता है जो अभी भी गुस्सा होता है, नाराज होता है कि वो Luo Feng को नहीं मार पाया। अब कुछ समय हमें कुछ सेकंड के बाद का सीन दिखाया जाता है, वहां पे दो बंदे आ जाते हैं जिनमें से एक ब्लैक जेड होता है, वहीं पे दूसरा एक हजार डेड आई स्पिरिट होता है जो कि एक फॉर्मलेस प्रेशर डाल रहा होता है सिविका पर, और इसके कारण सिविका अनकंफर्टेबल महसूस करने लगता है। अब दोनों पाइनिकल एम्पर्स थे, लेकिन फिर भी उनके बीच जो पावर का फासला था वो बहुत ही बड़ा था। इनमें जो अंडाइन का होता है उसमें भी अलग अलग लेवल्स होते हैं। अब दिखाया जाता है कि वो पूछता है कि आखिर सिल्वर विंग एम्पर कहाँ है, तो सिविका यहाँ पे नहीं बता पाता क्योंकि वो उसे खोजने में नाकाम होता है। अब तभी वहाँ पे स्पेस रिपल्स महसूस होता है और ये एक फैमिली रिपल होता है, ऐसा कि वो लोग इस रिपल के बारे में जानते हैं। लेकिन तभी ब्लैक ग्रेस कहता है कि यहाँ पे कोई बंदा वॉरियर टेलीपोर्ट हुआ है, जल्दी से यहाँ पे जितने भी स्पेस है उन सबको लॉकडाउन करो। अब दिखाया जाता है कि यहाँ पे ब्लैक ग्रेस जो कि देख रहा होता है क्योंकि यहाँ उसे लगा था कि उसके 200 मिलियन इंडिगो जेम्स यहाँ पे खर्च हो चुके, बेकार चले जा चुके सिर्फ सिल्वर विंग एम्पर को खोजने के लिए। और नेचुरली वो उसे पकड़ना तो चाहता था लेकिन अभी वो उसे पकड़ नहीं पाया था। अब दिखाया जाता है कि जैसे ही उन्हें स्पेस रिपल महसूस होता है वहाँ वहाँ पे 30 मिलियन किलोमीटर की दूर में एक स्पाइडर वेब जैसा फॉर्म कर देते हैं जो कि पूरे के पूरे स्पेस को ही लॉक कर देते हैं। अब सिविका अपने हेक्सागोनल प्रिजन जो कि 100 मिलियन किलोमीटर के फासले में होता है उससे डिटेक्ट कर लेता है कि ये रिपल किसी और का नहीं सिल्वर विंग एम्पायर का होगा। अब यहाँ पे सिविका बहुत ही एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि इतनी मशक्कत के बाद आखिर वो Luo Feng के लोकेशन के बारे में जान चुका था कि अभी Luo Feng फिलहाल कहाँ है। लेकिन यहाँ पे वो एक्साइटेड हो ही रहा होता है, लेकिन तभी उसे अपना हेक्सागोनल पिरामिड से पता चलता है कि वहाँ पे स्टार फैंटेसी एम्पायर भी आ चुके हैं। अब star fantasy empire human camp से बिलोंग करते हैं जो कि पिछली बार Luo Feng को टेलीपोर्ट करके बचा कर ले जा चुके थे। अब Luo Feng किसी को भी पैसे देकर अपने आप का काम करवा सकता है। Luo Feng की अथॉरिटी भी इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब वो जैसे ही जान गया कि वहाँ पे स्टार फैंटेसी ह्यूमन कैंप से आ गया है तो वो बहुत ही गुस्सा हो जाता है। इस बार वो उसे हाथ से नहीं जाने देना चाहता था, इसलिए वो उसका पीछा करना लगता है और ब्लैक जेड और डेड स्पिन दोनों अपनी किलिंग इंटेंट को भरकर सिविका के साथ उसके पीछे चले जाते हैं। अब यहाँ देखा जाए तो सिविका ने हेक्सागोनल प्रिज्म को यूज कर दिया था, जिसके कारण स्पेस लॉकडाउन हो चुका था। इसी कारण ना तो Luo Feng टेलीपोर्ट कर सकता था, ना ही ये लोग टेलीपोर्ट करके वहाँ जा सकते थे, बस वो जा सकते थे तो फ्लाई करके। अब दिखाया जाता है कि वहाँ हंड्रेड मिलियन किलोमीटर होता है, लेकिन उन्हें वहाँ जाने में भी थोड़ा टाइम लगने वाला था। अब सिविका उन सब के साथ आगे बढ़ने लगता है और यहाँ पे वो लोग खुश होने लगते हैं। अब हमें सीन चेंज कर सिल्वर विंग एम्पायर को दिखाया जाता है स्टार फैंटेसी को, जहाँ वो लोग जा रहे होते हैं, लेकिन तभी उन्हें भी महसूस हो जाता है कि यहाँ पे स्पेस को लॉक कर दिया गया है। Star fantasy silver wing emperor की तरफ देखकर कहते हैं कि एक मुश्किल का घड़ी आ चुका है, यहाँ का स्पेस लॉकडाउन हो चुका है, हम लोग टेलीपोर्ट नहीं कर सकते। तो गोल्डन और बीस्ट जो कि Luo Feng ही होता है वो बोलता है कि हम लोग टेलीपोर्ट तो नहीं कर सकते हैं, इसमें क्या दिक्कत होने वाली है, वो भी टेलीपोर्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए तुम क्लॉ में आ जाओ, वो हमें पकड़ नहीं पाएंगे। तो स्टार फैंटेसी स्माइल करते हुए कहती है कि यहाँ पे तुम्हारी जो स्पीड है वो लेजेंडरी है, हम इस पर रिलाई कर सकते हैं। यहाँ पे इसके बाद वो लोग आगे बढ़ने लगते हैं और बीस्ट अपने विंग्स को फ्लैप करता है और शॉकिंग स्पीड से एक्सेलरेट करके स्पेस की तरफ आगे बढ़ने लगता है। अब दिखाया जाता है कि Luo Feng वहां से भाग ही रहा होता है, लेकिन तभी काउंटलेस व्हाइट ट्रेस चारों तरफ से आने लगती है और बीस्ट को सराउंड करने लगती है उसको रोकने के लिए। अब देखा जाए पर्पल ट्रेस जो कि नाइन एब्सोल्यूट गॉड कंट्री में से आती हैं, उनकी स्ट्रेंथ इतनी भी नहीं होती, लेकिन उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण बीस्ट रुक तो नहीं सकता, वो स्लो जरूर हो जाता है। अब दिखाया जाता है कि सिविका गुस्सा होता है और क्या आता है कि ये अच्छा नहीं हो रहा है, तुम इस बार नहीं बच के भागने वाले हो, मैं इस बार तुम्हें जरूर मार दूंगा। लेकिन बीस्ट को दिखाया जाता है जो कि उन सबको तोड़ते हुए आगे बढ़ने लगता है और वो सब भी उसका पीछा कर रहे होते हैं। दिखाया जाता है कि वहाँ स्पेस में एक स्लिट बना हुआ होता है, सिक्स पिरामिड जो होते हैं वो एक स्टडी स्टोन की तरह होते हैं, वहाँ पे कई सारे फ्रैगमेंट्स घिरे होते हैं। अब दिखाया जाता है बीस्ट जो कि जोर से हाउल करता है, फिर से फ्लाई करना शुरू कर देता है और वो एक डेमन की तरह होता है। अब दिखाया जाता है कि वो जो थ्रेड होता है उस पर बीस्ट का कोई भी असर ही नहीं पड़ता, जिसके कारण ब्लैक ग्रेस होता है वो बिल्कुल ही शॉक हो जाता है और क्या था ये नामुमकिन है, आखिर ऐसे कैसे हो सकता है। अब उन्हें साहू विंग्स के बारे में थोड़ी ना पता था कि Luo Feng के पास साहू विंग्स है, जिसके कारण Luo Feng की जो स्पीड है, जो ड्यूरेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये ऐसा ही है जैसा कि कोई मछली पानी में तैर रही होगी। अब यहाँ पे सिल्वर विंग अपने टेरिफाइंग स्पीड से वहाँ से निकल जाती है और यहाँ पे वो लोग देखते ही रह जाते हैं। और यहाँ पे शिव का जोर से चिल्ला कर क्या आता है बास्टर, और यहाँ पे वो Luo Feng उन सबके चंगुल से बाहर निकल गया होता है। यहाँ पे वो लोग कुछ नहीं कर पाते। यहाँ पे फिर से उनमें कई सारी बातें होने लगती है जो कि ऐसे ही बेकार है Luo Feng को पकड़ने के बारे में ही, तो इसको मैं स्किप करता हूँ। अब फिर हमें सीन चेंज कर Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे वो मेन कॉन्टिनेंट में आ चुका होता है अब यहाँ पे लूफेंग जैसे ही उन सब के बैरियर से बाहर निकला होता है तो वहाँ पे स्टार फैंसी लूफेंग को टेलीपोर्ट करके यहाँ पे ले आई होती है। और यहाँ पे silver wing emperor star fantasy emperor वो दोनों वही मेन कॉन्टेंट के रिवर के ऊपर अपीयर होते हैं और बीस्ट वहाँ पे कहता है कि स्टार फैंसी इस बार मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया। अब यहाँ पे स्टार फैंसी कहती है कि मैंने तो कुछ नहीं किया है, मैंने तो बस तुम्हें टेलीपोर्ट किया है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो वहाँ पे उससे थोड़ी बातें करती है जो कि ऐसे ही पैसों के लिए और ऐसे उसके स्टूडेंट के बारे में, जिसको मैं स्किप कर देता हूँ। अब इसके बाद वो स्टार फैंसी वहाँ पे चली जाती है, जिसके बाद लू फेंग फिर से वापस अपने अर्थ बॉडी में आता है और वहाँ पे अपने बेस की तरफ फ्लाई करता हुआ चला जाता है। अब यहाँ पे वो क्यूरियस भी था और एक्साइटेड भी था। अब देखा जाए तो उसने अपना मोसा बॉडी और गोल्डन हॉर्न बीस्ट के कारण वहाँ पे उस बंदे को पीछा छोड़ पाया था और अपने आप को बचा पाया था। और अब फिर में सीन चेंज तो वर्ल्ड रिंग के अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे ब्लैक क्लॉथ है लू फेंग और वहाँ पे बीस्ट अपीयर होता है जो कि मोसा लू फेंग होता है और उसके अंदर दो वर्ल्ड रिंग्स होते हैं, जिनमें से एक में नांसी यूथ ट्रेजर्स होता है जिसके लिए लू फेंग इतने दिनों से उसके पीछे लगा हुआ था और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेजर्स होता है। अब यहाँ पे लू फेंग उन सबको देखने लगता है और क्या आता है कि ये एक ऐसा ट्रेजर्स है जो कि मेरी अर्थ बॉडी को बहुत ही पावरफुल तरीके से बुला रही होती है, मेरी हर एक सेल इससे खींची चली जा रही थी, आखिर ऐसा क्या है। जिसके बाद बीस्ट अपने स्पीड एनर्जी को उस वर्ल्ड रिंग के अंदर डालता है ताकि वो अंदर उसमें एग्जामिन कर सके कि आखिर इसमें ऐसा क्या है जिसकी वजह से मैं इतना पागल हो गया था, इसकी तरफ खींचा चला गया था। अब बताया जाता है कि ब्लैक आर्मर यूज वो बहुत पहले ही मारा जा चुका था, जिसके कारण इसके अंदर जो स्पिरिचुअलिटी होती है वो सब कमज़ोर हो चुकी थी और लू फेंग उसके अंदर देख सकता है। अब लू फेंग फिर से वहाँ पे बहुत ही पावरफुल कॉलिंग को महसूस करता है और वहाँ पे लू फेंग उस सामान को उठा लेता है और जब लू फेंग उसे देखता है तो एक पाम साइज एक black and light glossy metal board होता है जो कि सिमिलर होता है मेटल बोर्ड की जैसा जैसा लू फेंग ने पिछली बार अर्थ पे डिस्कवर किया होता है। उसकी जो मटेरियल साइज होती है वो पहले के मुकाबले थोड़ी सी बड़ी हो गई होती है। अब मोसा लू फेंग अपनी सांसों को थामते हुए उस सेकंड ब्लैक मेटल बोर्ड की तरफ देखकर कहता है कि तो ये है ये बात। अब यहाँ पे लू फेंग अपने सोल्जर और जनरल आर्मर से उसे महसूस कर पा रहा होता है। अब हेवनली ट्रेजर यहाँ पे ह्यूमन ट्रेजर्स में नहीं होना वाला था। अब लू फेंग ने इसका नाम नेमलेस मैनुअल रखा होता है। अब देखा जाए तो ये मेटल बोर्ड है, लेकिन ये एक इनहेरिटेंस का रूट होता है कि इसको करके कोई भी किसी का इनहेरिटेंस ले सकता है। अब लू फेंग इन सब के बारे में सोचने लगता है और कहता है कि इस बोर्ड की मटेरियल को देखकर हम ये साफ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जी ग्रेड मेटल के सिर्फ ज़्यादा मिस्टीरियस मेटल्स होगा। अब लू फेंग कहता है कि यहाँ पे नेमलेस मैनुअल के टोटल नाइन वॉल्यूम से, जिनमें कि पहला तो लू फेंग ने अर्थ पे ही फाउंड कर लिया था और सेकेंड बोर्ड यहाँ पे लू फेंग ने अपने हाथों में ही पकड़े हुए था और यहाँ पे लू फेंग के पास सेवन और एट भी था। अब लू फेंग इन्हीं सब के बारे में सोच रहा था, जिसके बाद लू फेंग उसके अंदर अपनी स्पीड एनर्जी डाल कर देखता कि आखिर इस ब्लैक मेटल बोर्ड में ऐसा है क्या, जिसके बाद वो अपनी थ्रेड ऑफ कॉन्शियसनेस को अंदर डालता है, लेकिन तभी जैसा ही करता है उसके माइंड में एक आवाज़ आती है, मेरे बच्चों। और यहाँ पे Luo Feng ऑब्वियसली जो विल पावर थी पहले के मुकाबले स्ट्रांग हो गई होती है, लेकिन फिर भी ये उस पर अफेक्ट कर रही होती है। दिखाया जाता है कि Luo Feng वहाँ के हर एक इंफॉर्मेशन को जानने लगता है, जिसमें कि टोटल 59,103 मदर फ्लेम्स वर्ड्स लिखी हुई होती है और ये बहुत ही डिटेल से लिखी गई होती है। अब यहाँ पे Luo Feng ने सेकंड और फिफ्थ कंप्लीट कर लिया होता है। सेवन में सिर्फ 3000 वर्ड्स होते हैं और ये इनकम्प्लीट होते हैं, जो कि और भी वर्ड्स लाने बाकी थे। अब यहाँ देखा जाए तो Luo Feng के पास जित-, जितने भी 9 नेमलेस मैनुअल वॉल्यूम्स थे, तो इसमें से पहला set complete, second set complete, third missing, fourth missing, fifth set complete होता है। बाकी के जितने थे उनमें से 4 मिसिंग और इनकम्प्लीट थे। अब Luo Feng इन सब के बारे में सोचने लगता है। मोसा Luo Feng बहुत ही एक्साइटेड हो जाता है और बीच में बहुत ही जोर से एक्साइटमेंट में हाउल करता है। अब यहाँ पे Luo Feng इन सबसे अपने जीन्स को ब्रेक थ्रू करके अपनी लिमिटेशन को पुश आउट कर सकता है, जिसके कारण Luo Feng की जो पावर होगी वो बहुत हद तक बाउंस तो लिप्स तक में बूस्ट हो जाएगी। अब Luo Feng क्या आता है कि चलो ये समय हो चुका है मैं सेकंड वॉल्यूम को ट्रेन करने के लिए, और यहाँ पे Luo Feng खुद से ही बातें कर रहा होता है। अब यहाँ पे Luo Feng इन सब के बारे में बात करता है जो कि ऐसे ही फालतू है। अब Luo Feng इसके बाद अपने सेकंड ब्लैक मेटल बोर्ड को रख लेता है और उसको एग्जामिन करने लगता है, जिसके बाद वहाँ जितने वर्ल्ड रिंग में होते हैं उन सबको चेक करता है, जो जो ट्रेजर्स नांसी यूथ के द्वारा छोड़े गए होते हैं, जो कि उन्हीं 10,000 किलोमीटर वास्ट ग्रासलैंड में फैला हुआ होता है। यहाँ पे Luo Feng वहाँ पे सर्च ही कर रहा होता है, लेकिन तभी वहाँ पे 1000 ईयर लाइट में 29 सेंटीमीटर का एक ग्राउंड पे कुछ होता है। Luo Feng उसे महसूस करता है और वहाँ पे जब वो देखने जाता है तो वो भी एक ट्रेजर्स होता है जो कि नांसी वॉरियर्स के पास होता है। Luo Feng वहाँ पे कई सारे ट्रेजर्स को देता है और यहाँ पे देखकर उन सबको खुश हो जाता है क्योंकि Luo Feng के हाथ में कई सारी चीज़ें आई हुई होती है। अब यहाँ पे कई सारी लंबी चौड़ी फिर से बातें होती है जो कि ऐसे ही Luo Feng उन सब के बारे में बात करता है, जिसको मैं स्किप करता हूँ। अब यहाँ पे Luo Feng उन सारी चीज़ों को चेक ही कर रहा होता है, लेकिन तभी वहाँ पे Luo Feng को एक क्रिस्टल बॉल टाइप मिलता है, जो कि पहले Luo Feng को ऐसे ही लगा था, लेकिन जब जाके उसको चेक करता है तो एक ग्लेरिंग सन एंडलेस लाइट की तरह होता है। Luo Feng उसकी तरफ देखने लगता है जो कि उसे डिस्कम्फर्ट महसूस करा रहा था। अब Luo Feng उन सबको देखने लगता है, उनमें से कई सारे ग्लोइंग लाइट्स निकल रही होती है और बहुत ही मिस्टीरियस पावरफुल एनर्जी भी निकल रही होती है, जिसके कारण Luo Feng इसको समझ जाता है कि ये बहुत बड़ा ट्रेजर्स होने वाला है। और Luo Feng कहता है डैम, ये नॉन्सी वॉरियर्स के पास इतने सारे ट्रेजर्स है, मैं क्यूरियस हूँ कि ये सिर्फ लो एम्पायर लेवल का था, आखिर इसके पास ऐसी क्या एबिलिटी आ गई थी कि टाइम को स्टॉप कर सकता है, जो कि टेलीपोर्टेशन से भी ज़्यादा हार्ड है। लूफेंग उसी ग्लोरिंग क्रिस्टल की तरफ देखने लगता है। अब यहाँ देखा जाए तो नांसी यूथ ने जब अपने टाइम स्टॉप का यूज़ किया था तो लूफेंग को ऐसा लगा था कि उसके पास टैलेंट और लॉ कॉम्प्रिहेंशन होगी, लेकिन जब लूफेंग ने उस मिस्टीरियस क्रिस्टल बॉल को देखा तो लूफेंग ने ये डिड्यूस कर लिया कि ये एबिलिटी जरूर इस क्रिस्टल बॉल से ही आई होगी। और लूफेंग फिर से उसके बारे में देखने लगता है। तभी वहाँ पे कई सारे वर्ड्स उस पर लिखे हुए होते हैं और लूफेंग उनको समझ तो नहीं पा रहा था, लेकिन थोड़ी देर बाद उसको देखने पे वो समझ जाता है और ये शॉकिंग होते हुए कहता है कि डेमन नॉट इनहेरिटेंस, ये तो उसी के जैसा लग रहा है जो कि उसने पहले लिया हुआ था। अब लूफेंग उसको देखने लगता है, उसके बारे में और भी समझने लगता है, जिसमें एक कंटेंट लिखा होता है और समरी के रूप में लिखा होता है कि ये इनहेरिटेंस ड्रीम लाइट गॉड से रिलेटेड है, जो भी सेक्टर और लाइफ है वो इसका फुली तरह से एक्सेप्ट कर सकता है। इसको कंप्लीट करने के बाद वो कोई भी हो वो ड्रीम लाइट गॉड टेक्निक को ट्रेन करना शुरू कर सकता है और इसको कंप्लीट करने के बाद वो एक गॉड के मैसेंजर की तरह बन जाएगा और वो ड्रीम लाइट का गॉड कैंडिडेट बन जाएगा। अब लूफेंग इन्हीं सब के बारे में देखने लगता है और यहाँ पे लास्ट में बताया जाता है कि ये इनहेरिटेंस हर दस हज़ार इक्यासी इराज में आता है और ये क्रिस्टल 82 इराज अगो ही यूज हुआ है और अगर इसको फिर से यूज करना है तो इसके लिए भी 9999 और इंतजार करना होगा। अब ये देख के लूफेंग की आंखें भी चमकने लगती है और वो इन सारी चीज़ों के बारे में समझ जाता है कि ये एक इनहेरिटेंस की तरह ही हुए। लेकिन लूफेंग ये सोचता है कि अभी 9999 ईयर्स बाकी है अगले आने में और ये एक 100 मिलियन ईयर्स के बराबर है, जो कि लूफेंग के लिए बहुत बहुत ज़्यादा है। और लूफेंग जानता था कि ये ट्रेजर है, लेकिन चाह कर भी लूफेंग इसको यूज़ नहीं करने वाला था। अब लूफेंग इसको यूज़ तो नहीं कर सकता है और वो कहता है कि आखिर इसका मैं यूज़ क्या कर सकता हूँ, मैं इतना इंतज़ार तो नहीं कर सकता हूँ। जिसके बाद वो एक डिसीजन लेता है कि मुझे अपने टीचर से जाके इसके मसले के बारे में पूछना होगा। और अब फिर हमें सीन चेंज कर वर्चुअल वर्स के highest peak of thunder island का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लूफेंग एंट्रेंस में आ जाता है। लूफेंग टीचर के सामने बू करता है और उसी वक्त एक शांत आवाज़ जिसमें कि केओस एनर्जी होती है वो लूफेंग से कहती आखिर क्या मसला हुआ। तो लूफेंग कहता है कि मैंने यहाँ पे आउटर रीजन सोर्स में से एक ट्रेस को एक्वायर किया है जिसे मैंने पहले कभी नहीं देखा है, लेकिन इसको चेक करने के बाद हमें पता चला है कि ये inheritance crystal dream light god का है। अब तभी वहाँ पे सिटी लीडर केओस एनर्जी के साथ बाहर आते हैं और कहते हैं गॉड इनहेरिटेंस क्रिस्टल। अब यहाँ पे वो अपने स्टूडेंट को नहीं दिखाए थे, लेकिन फिर भी लूफेंग उनके सामने सबमिट कर रहा था।
अब दिखाया जाता है, अब यहाँ पे सिटी लीडर आके लू फेंग से कहते हैं कि कि तुम्हारे पास सच में इनहेरिटेंस क्रिस्टल आ गया है, तुम्हारा लक बहुत ही अच्छा है, क्योंकि होंग अलायंस के पास ऐसे कई सारे आठ हज़ार क्रिस्टल है, लेकिन तुम्हारे पास जो ड्रीम लाइट गॉड क्रिस्टल है होंग अलायंस के सिर्फ पास एक ही है, जो कि बहुत रेयर है। अब ये सुनकर लू फेंग भी शॉक हो जाता है कि ये स्ट्रेंज नहीं है। अब यहाँ पे सिटी लीडर आगे कहते हैं कि क्या तुम्हें याद है कि तुमने थर्टी टू पैलेस में से डेमन नॉट इनहेरिटेंस को भी लिया था, क्या तुम्हें सच में लगता है कि यहाँ पे इतना सरप्राइज होने वाली बात है? अब यहाँ पे सिटी लीडर लू फेंग को इन्हीं सारे इनहेरिटेंस के बारे में समझाते हैं, जो कि बहुत ही लंबा चौड़ा टीचर के जैसे भाषण की तरह लगता है, तो इसको मैं शॉर्ट करके आपको समझा देता हूँ। अब यहाँ पे वो इनहेरिटेंस के बारे में समझाते हैं कि यहाँ पे एक इनहेरिटेंस मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। नॉर्मल इनहेरिटेंस की भी बात करें तो वो भी बिलियन तक पहुँच जाती है और यहाँ पे उन सब के पास एक अच्छा खासा स्ट्रेंथ बढ़ाने की ताकत हो जाती है, जैसा कि लू फेंग ने अपने आप को उस इनहेरिटेंस में ढाला होता है, जिसकी वजह से उसकी एम्पलीट्यूड थर्टी टू हंड्रेड हो चुकी थी और लू फेंग के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब देखा जाए लू फेंग के पास जो गॉड जनरल इनहेरिटेंस होती है वो इन सबसे ट्रिलियंस ऑफ टाइम्स हार्डर्स होता है, जो कि यहाँ देखा जाए यूनिवर्स मास्टर भी इसको सर्वाइव इतना नहीं कर पाते हैं और इन सब की इनहेरिटेंस बहुत ज़्यादा हार्ड होती है। अब यहाँ पे वो इन सब के बारे में और भी ज़्यादा चीज़ें बताती हैं और देखा जाए तो इन सब की जितनी भी इनहेरिटेंस होती है उन सब की पावर लेवल भी अलग अलग होती है। अब यहाँ पे सिटी लीडर लू फेंग से कहते हैं कि जो तुम्हारे हाथों में है वो अभी तुम्हारे हाथों में यूजलेस है। तुम्हारे पास दो चॉइसेस है, पहला कि तुम इसे वर्चुअल वर्स कंपनी को तीस बिलियन पॉइंट्स में बेच दो और ये फिक्स प्राइस होगा, और दूसरा में कि तुम यहाँ इसको एक्सचेंज कर सकते हो एक गॉड जनरल इनहेरिटेंस से, जो कि हर एक दस हज़ार इक्यासी एराज में हुआ करता है और अगली बार सिर्फ तुम्हें एक लाख बीस हज़ार सालों में देखने को मिल जाएगा। तुम्हारे पास दो चॉइसेस है, इसमें से तुम किसी को भी चूज कर सकते हो। अब दूसरा चॉइस मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। यहाँ पे लू फेंग एक्सचेंज कर सकता है एक गॉड जनरल इनहेरिटेंस को, जो कि एक इनहेरिटेंस के जैसा ही है, लेकिन वो पावरफुल भी है। लेकिन ये अभी एक लाख बीस हज़ार सालों के बाद में होने वाली है और लू फेंग को दिखाया जाता है जो अभी भी चुप होता है। लू फेंग अभी ट्रबल में होता है, उसके सामने दो चॉइसेस होती हैं, ये चॉइसेस बहुत ही टफ होता है। थर्टी बिलियन पॉइंट्स बहुत ज़्यादा होती है। लू फेंग इससे कई सारे ट्रेस को भी एक्सचेंज कर सकता है, अपने पावर को भी बहुत हद तक बढ़ा भी सकता है, उसके पास टाइम भी होगा, वो अपने पावर को भी और भी बढ़ा सकता है। लेकिन इन सब के अंदर ये प्रेडिक्ट कर पाना मुश्किल है कि आके उसका सामना किन किन एनकाउंटर से होने वाला है। अब गॉड जनरल इनहेरिटेंस ये बहुत ही वॉल्यूबल है, देखा जाए तो एम्प्रस भी इसके लिए लड़ाई कर सकते हैं और उनके पास अगर नाइट टीचर्स हो तो यहाँ पे बिलियंस ऑफ पॉइंट्स को स्पेंड करने के बाद ही एक चांस मिलता है उस स्लॉट के लिए।
और Luo Feng यहाँ पे बहुत ही क्लियर था कि यहाँ पे Luo Feng को जो डेमन नोट इनहेरिटेंस मिला था वो कितना हेवनली इनहेरिटेंस था, जिसकी वजह से उसकी पावर कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी थी। उसने अपने डीटीज ऑफ वर्ल्ड तक को 36 टाइम एम्पलीफाइज करने की ताकत रख दी थी। अब Luo Feng इस सब के बारे में सोचने लगता है कि आखिर मैं किसको चूज करूँ, अगला इनहेरिटेंस आने में 1,20,000 साल है और इतने सालों में मुझे ये कोई भी बेनिफिट नहीं देने वाला है। अब देखा जाए तो अगर कोई और बंदा होता तो इसको एक्सचेंज कर सकता, लेकिन यहाँ Luo Feng उन सबसे अलग था। Luo Feng 1,20,000 साल इंतजार नहीं करने वाला था, जो कि Luo Feng के लिए बहुत बहुत ज़्यादा होने वाला था। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर Luo Feng किस चॉइस को चूज करने वाला है। आप लोग गेस करके बताओ फर्स्ट या सेकेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।